Hello viewers, this is my YouTube channel learn more forever. Learn more forever channel पे आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज का टॉपिक है वो इनकम टैक्स के ऊपर आधारित है। इसमें आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक ऊपर डिस्कशन करने जा रहे हैं, जिसका नाम है treatment of pension in income tax, यानी इनकम टैक्स में PENSION का क्या ट्रीटमेंट होगा। आप सभी को पता है कि यदि किसी पर्सन को जो भी अमाउंट, जो भी इनकम उसे रिसीव्ड होता है वो क्या होता है, टैक्सेबल होता है। तो इसी तरह से हम बात करते हैं कि आखिर अगर किसी एम्प्लॉय या किसी व्यक्ति को PENSION अगर मिलेगा तो उसका ट्रीटमेंट क्या है, उसको कितने अमाउंट पर टैक्स देना होगा और कितने अमाउंट पर टैक्स नहीं देना होगा। और दोस्तों एक खास बात यह है कि अगर आपको ये सीखना है कि हम PENSION की कैलकुलेशन कैसे करते हैं तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बनाया है PENSION के ऊपर की PENSION how to calculate pension, जो आपके स्क्रीन के ऊपर अभी आई बटन के ऊपर दिख रहा होगा, उस पर आप क्लिक कर उसको देख सकते हैं। तो आज हम सीखेंगे आखिर PENSION है क्या। PENSION सभी को पता है कि जब कोई व्यक्ति RETIRE होता है तो उसको हर महीने कुछ फिक्स अमाउंट उसको PENSION मिलता है। तो अगर PENSION की डेफिनेशन की अगर बात करें तो एक सिंपल सा डेफिनेशन है जो सभी को पता है, लेकिन आपको इसको बिल्कुल फॉर्मल तरीके से बताना है। तो इसका डेफिनेशन क्या है, money that is paid regularly by a government और company to somebody who has stopped working, retired because of old age after 60 years. यानी इसमें लिखा है कि जो भी मनी होता है जो रेगुलर तरीके से किसी गवर्नमेंट द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट द्वारा या किसी कंपनी के द्वारा किसी को, समबडी किसी को प्रोवाइड किया जाता है। क्यों? Who has stopped working retired, क्योंकि वो RETIRE हो चुके हैं, यहाँ नीचे लिख भी रखा है because of old age, क्योंकि वो 60 इयर्स के बाद क्या हो गया, RETIRE हो गया। तो इंडिया में भी जो RETIREMENT का एज है वो कितना है, 60 इयर्स। जैसे 60 इयर्स का कोई इंसान होता है तो उसको हर महीने PENSION मिलता है। तो आखिर में बात करते हैं PENSION भी एक तरीके से क्या होगा, इनकम होता है, उस पर आपको भी टैक्स देना पड़ेगा। तो थोड़ा सा और डिस्कशन इसको करते हैं PENSION के बारे में। तो treatment of pension in income tax, उसका जो सेक्शन है 17 सब सेक्शन 1 और उसका सेकेंड पार्ट है, ठीक है। तो फिर से एक बार पढ़ते हैं, pension is a payment made by the employer, employer द्वारा दिया जाता है आफ्टर the RETIREMENT या death of the employee as a reward of the past service. एक तरह से क्या होता है, एक रिवार्ड होता है किसके लिए, क्योंकि जो आपने पास्ट में जो सर्विस किया था उसके बदले हम लोग क्या कर रहे हैं आपको कि जब आप RETIRE हो जाओगे तो कमा तो नहीं पाओगे पैसे, तो उस केस में आप PENSION से ही अपना जीवन बसर कर सकते हो। तो यहाँ पर बात करते हैं कि PENSION जो हमेशा मिलता है, आप सभी को पता है कि मंथली बेस पे मिलता है, आपने सभी ने सुना होगा। तो pension is normally paid as a periodical और मंथली बेसिस, पीरियोडिकल या मंथली बेस पे दिया जाता है। लेकिन but certain employee may also allow an employee to forgo a portion of the pension and receive a lump sum amount. यहाँ पे लिखा गया कि लेकिन कुछ एम्प्लॉय ऐसे होते हैं जिनको अलाउ किया जाता है, वो एम्प्लॉय क्या करते हैं, फॉरगो। फॉरगो का मतलब क्या होता है, बलिदान देना।
Forgo of a portion portion of the pension मतलब PENSION का कुछ परसेंट वो क्या करते हैं, बलिदान देते हैं, योगदान देते हैं and receive a lump sum amount by surrendering such portion of pension. कुछ अमाउंट क्या किया जाता है, सरेंडर किया जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, this is known as commutation of pension. यानी हम इसमें क्या सीखते हैं कि PENSION Commutation कैसे करते हैं। सिंपल सी भाषा में अगर हम बात करें कि नॉर्मली मंथली बेस पे PENSION मिलता है, लेकिन अगर आपका कोई इमरजेंसी केस है उस केस में उस पैसे को आप एक साथ निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए कुछ पोर्शन आपको क्या करना होगा, फॉरगो करना होगा, बलिदान देना होगा। This is known as commutation of pension. इसको हम PENSION Commutation से जानते हैं। चलिए आगे इसको देखते हैं। How to got pension. Pension आपको कैसे मिलता है? तो PENSION आपको दो तरीके से मिलता है। अब यहाँ पर सवाल उठता है, क्या मंथली बेस पर मिलता है या एक साथ मिलता है? अब यहाँ पर देखिए आपका सामने दो सवाल है, क्या मंथली बेस पर मिलता है या एक साथ मिलता है? तो अगर मंथली बेस पर मिलता है, यहाँ पर देखिए मैंने लिख रखा है दोनों तरह से मिलता है, लेकिन 90% केस में मंथली बेस पर ही मिलता है और 10% केस ऐसा होता है जहाँ कि हम अपना PENSION commute करवा लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर एक आपका शब्द आया कम्यूट। कम्यूट का मतलब क्या होता है उसके बारे में हम अब समझते हैं। यानी हम सिंपल सी बात करें कि लगभग 90% व्यक्ति को जो PENSION मिलता है वो मंथली बेस पर मिलता है, लेकिन कुछ ऐसे 10% लोग होते हैं जिसको अपना PENSION क्या करते हैं, कम्यूट करवा लेते हैं। कम्यूट का मतलब होता है एक साथ पैसे निकलवा लेते हैं। चलिए आगे स्लाइड में देखते हैं। जो PENSION होता है, एक तो होता है कम्यूटेड PENSION, एक होता है अनकम्यूटेड PENSION. तो दोनों का आपको मीनिंग समझना है कि कम्यूटेड का मतलब क्या होता है और अनकम्यूटेड का मतलब क्या होता है। तो अगर हम बात करते हैं कम्यूटेड PENSION, इसका मतलब होता है लमसम अमाउंट, यानी जो PENSION आपको हर महीने मान लीजिए दस हज़ार रुपये मिल रहा है, वो आप इकट्ठा अमाउंट मंगवाना चाहते हो तो वो निकाल सकते हो, उसे बोलते हैं कम्यूटेड PENSION. और अनकम्यूटेड PENSION का मतलब पीरियोडिकल बेस पे, पीरियोडिकल बेस मतलब मीन्स मंथली बेस पे। तो मेरे हिसाब से आपको दो शब्द आपके पास नए नए आए हैं, एक है आपका कम्यूटेड PENSION, एक है आपका अनकम्यूटेड PENSION. तो कम्यूटेड PENSION का मतलब क्या हो गया, लमसम अमाउंट, और अनकम्यूटेड का मतलब क्या हो गया, जो मंथली बेस पे जो आप लोगों ने देखा होगा वो मिलता है, उसे बोलते हैं अनकम्यूटेड PENSION. यानी अगर आप अनकम्यूटेड को पीरियोडिकल बेस पे बोल सकते हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, मतलब उसका मीनिंग है यहाँ पे। अब इसको हम एक कहानी के माध्यम से समझते हैं। एक एम्प्लॉयर है, ठीक है, और एक एम्प्लॉई है, ठीक है। तो हुआ यूँ कि इस कहानी में हमने बिल्कुल अच्छे से आपको बता रहा हूँ, इस कहानी को आपको अच्छे से समझना है कि एक एम्प्लॉयर है, एक एम्प्लॉई है। तो एम्प्लॉई क्या हो गया, सिक्सटी ईयर्स का हो गया और वो एक अगस्त 2020 को क्या हो गया, रिटायर हो गया। जब ये बंदा रिटायर हुआ तो इसको दस हजार रुपये हर महीने क्या मिल रहा है, PENSION मिल रहा है, ठीक है। तो इसको क्या हुआ कि अगस्त में कितना मिला PENSION, दस हजार रुपये।
सितंबर में कितना मिला? दस हज़ार रुपये। अक्टूबर में कितना मिला? दस हज़ार रुपये। नवंबर में कितना मिला? दस हज़ार रुपये। और दिसंबर में कितना मिला? दस हज़ार रुपये। यानी जो इसका PENSION है वो फिक्स हो गया कितना? दस हज़ार रुपये का, ठीक। लेकिन अचानक से एक घटना घटी, क्या हुआ कि एम्प्लॉय दौड़ता दौड़ता एम्प्लॉयर के पास आया। कब आया वो? एक जनवरी को आया और बोला एम्प्लॉय एम्प्लॉय, तो एम्प्लॉय ने बोला हाँ बोलो। सर मेरे साथ ऐसे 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 हो गया। एम्प्लॉय ने बोला क्या हो गया? सर ऐसे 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 हो गया। तो मतलब सर मेरी बेटी की शादी अगले महीने फिक्स हुई है, ठीक है, तो उसमें मुझे बहुत सारा खर्च होगा। आप सभी को पता ही है कि जो बेटी की शादी होती है बहुत ज़्यादा खर्च होता है, दहेज भी देना होता है। तो सर मुझे पाँच लाख रुपए दे दो, please give me five lakh rupees. तो एम्प्लॉय को बहुत, एम्प्लॉयर को बहुत गुस्सा आया। उसने बोला चल निकल पतली गली से। उसने क्या बोला? चल निकल पतली गली से, ठीक है, मैं तुम्हें पाँच लाख रुपए क्यों दूं? कौन बोल रहा है? एम्प्लॉयर बोल रहा है कि मैं तुम्हें पाँच लाख रुपए क्यों दूं? अब तो तुम ना तो मेरे एम्प्लॉय रहे, अब तुम रिटायर हो चुके हो। जब तुम एम्प्लॉय मेरे पास थे मैंने तुम्हें पचास हज़ार तक रुपये भी सैलरी दिया था, अब तो तुम मेरे किसी काम का नहीं है, तो मैं तुम्हें पाँच, पाँच लाख रुपए क्यों दूं? ठीक है, तो गुस्सा आया। तो मैं तुम्हें क्या करूं, दस हज़ार रुपये तो मैं तुम्हें PENSION दे रहा हूँ ना, उसी से काम चला, ठीक है। तो इसने बोला, एम्प्लॉय ने बोला सर मैं पाँच लाख रुपए कहाँ से लाऊं, मैं अब किससे पास जाऊँ, पाँच लाख रुपए मैं कहाँ से लाऊं, कौन मुझे पाँच लाख रुपए देगा? तो एम्प्लॉय ने बोला कि मैं तुम्हें, तो मैं क्या करूं, मैं तो दस हज़ार PENSION दे रहा हूँ ना, उसी से काम चला, ठीक है। यानी एम्प्लॉय ने गुस्से में बोला तो मैं क्या करूं, मैं तो दस हज़ार PENSION दे रहा हूँ ना, उसी से काम चला और चल निकल यहाँ से, मुझे माफ़ कर, ठीक है। तो अब एम्प्लॉय क्या करे, एम्प्लॉय बोला सर ऐसा कैसे हो सकता है? तो उसने बोला सर आप मेरी बात तो सुनो, एक बार मेरी बात तो सुनो, मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर आप मुझे पाँच लाख रुपए नहीं देना चाहते तो एक बार मेरी बात सुनो, मैं ये कह रहा हूँ कि ठीक है सुनाओ। एम्प्लॉयर ने बोला, बोला सर आप ना मेरी सिक्सटी परसेंट PENSION क्या कर दो, COMMUTE कर दो, ठीक। आप देखिए COMMUTE का मतलब अभी आपको मैं बताया था कि इकट्ठा अमाउंट मुझे दे दो, लमसम अमाउंट दे दो। इसने बोला आप ना मेरी सिक्सटी परसेंट PENSION क्या कर दो, COMMUTE कर दो। अब मुझे आप लोग बताओ दस हज़ार पे सिक्सटी परसेंट कितना होगा, छः हज़ार पे होगा। तो एम्प्लॉय ने बोला सर आप मेरे सिक्सटी परसेंट PENSION क्या कर दो, COMMUTE कर दो। जैसा कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि नाइन्टी परसेंट केस में जो PENSION मिलता है वो अनकम्यूटेड यानी मंथली बेस पे मिलता है, लेकिन टेन परसेंट ऐसे केस होते हैं जहां पे एम्प्लॉय चाहे तो अपना पैसा COMMUTE करवा सकता है। और इसमें देखो बहुत सारे केस होता है, ये तो देखिए यहाँ पर शादी की बात होगी, दूसरा कि अगर हो सकता है वो बीमार पड़ गया, घर में किसी को ऑपरेशन करवाना हो, तो उस केस में अपना PENSION क्या कर सकता है, COMMUTE करवा सकता है। इसमें बोला सर जो आप मुझे दस हज़ार रुपये PENSION दे रहे हो ना, उसमें सिक्सटी परसेंट मेरा PENSION क्या कर दो, COMMUTE कर दो।
Commute मीन्स यहाँ पर क्या हुआ कि आप मुझे अगले महीने से सिर्फ़ चार हज़ार पर मंथ ही PENSION देना। अभी उसको PENSION कितना मिल रहा था? दस हज़ार रुपये। अब दस हज़ार का सिक्सटी परसेंट कितना हो गया? छः हज़ार रुपये। तो अब जो छः हज़ार रुपये है वो क्या कर दिया उसने? Commute करवा लिया। बचे कितने? चार हज़ार रुपये। तो अब अगले महीने से क्या होगा, जब ये PENSION commute हो गया इसका, तो अब इसको जब तक ये व्यक्ति जीवित रहेगा इसको चार हज़ार रुपये पर मंथ क्या होगा, PENSION इसको मिलता रहेगा। ठीक है। तो एम्प्लॉयर क्या हुआ, सोचने लगा। ठीक है, उसने सोचा, ये उसको बता नहीं रहा है, बस अपने माइंड में एम्प्लॉयर सोच रहा है कि बोला कि छः हज़ार रुपये पर मंथ मीन्स एक साल में बहत्तर हज़ार रुपये। एक साल में कितने होते हैं? बहत्तर हज़ार रुपये। और ये तो दस साल तो कहीं नहीं गया, मतलब उसने ये सोचा कि ये तो पूरी तरह से स्वस्थ है, अभी मरने वाला नहीं है, तो दस साल तो कहीं नहीं गया। तो अगर मैं बात करता हूँ कि दस साल में मुझे कितने पैसे देने होते, तो मुझे देने होते सात लाख बीस हज़ार रुपये। लेकिन ये मांग कितना रहा है? सिर्फ पाँच लाख रुपए। तो मेरे लिए तो चलो प्रॉफिट ही है ना। अगर मैं इसको दस साल तक मैं देता तो मुझे सात लाख बीस हज़ार रुपये देना होता, ठीक है। लेकिन मांग रहा है पाँच लाख रुपए, चलो अच्छी बात है। तो इसने बोला ठीक है, मैं तुम्हारा PENSION क्या करता हूँ, Commute कर देता हूँ। तो इसने क्या बोला, ओके एम्प्लॉय, ये लो पाँच लाख रुपए Commuted PENSION, बट ध्यान रखना अगले महीने से तुम्हारे पास सिर्फ चार हज़ार पर मंथ ही PENSION आएगा। उसने बोला ठीक है कोई बात नहीं। उसने बोला ओके कोई बात नहीं सर, मैं पाँच, मैंने जब Commute करवा लिया तो मेरे पास कितने बचे, चार हज़ार, तो मेरे पास चार हज़ार ही हमेशा आएगा, मंथली इनकम आएगा, मंथली PENSION आएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपने इस कहानी के बाद हमसे ये सीखा कि Commuted PENSION क्या होता है, ठीक है। यानी अगर आप एक एम्प्लॉई हो या आपके आसपास कोई एम्प्लॉई है और उनको जो PENSION मिल रहा था, आप उनको ये चीज़ें बता सकते हो कि आप एक साथ एक अमाउंट निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए कुछ रीजनेबल मतलब परफेक्ट रीजन होना चाहिए कि आपकी बेटी की शादी है, ये जो भी है। तो आप इसमें रूल के अकॉर्डिंग क्या कहता है कि फोर्टी परसेंट आप क्या कर सकते हो, सैलरी सॉरी PENSION commute करवा सकते हो। तो दोस्तों इसको जो हमने अभी सीखा Commuted के बारे में, अब इसको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के माध्यम से अच्छे से सीखते हैं तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो पहले हम कुछ और देख लेते हैं PENSION। जो PENSION होता है तो मैं उसे फिर से एक बार बता रहा हूँ, Commuted PENSION और क्या हो गया, अनकम्यूटेड PENSION, ठीक है। तो Commuted तो आपको पता चल गया कि जो इकट्ठा अमाउंट लमसम होता है उसे बोलते हैं Commuted PENSION, और अनकम्यूटेड PENSION क्या होता है, जो आपको मंथली बेस्ड मिलता है। अब बात करते हैं जो अनकम्यूटेड PENSION होता है ना, यानी जब आपका मंथली बेस्ड मिलता है, तो देखिए मैंने लिख रखा है hundred percent taxable in all cases whether government और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय। यानी यहाँ पर ये कहा गया है कि मान लीजिए आपको दस हज़ार रुपये हर महीने PENSION मिल रहा है, तो अगर आप प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉई हैं या गवर्नमेंट सेक्टर के एम्प्लॉई है या किसी आप लोकल अथॉरिटी में काम करते हैं तो जो भी आपको PENSION मिलेगा वो क्या होगा, हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल हो गया। अब टैक्सेबल का मतलब ये नहीं कि आपको टैक्स देना है, टैक्सेबल का मतलब ये होता है कि अगर आपको दस हज़ार रुपये हर महीने मिले हैं, ठीक है, तो एक साल में कितना हो गया, एक लाख बीस हज़ार रुपये। तो अगर आपका इनकम ढाई लाख से ज़्यादा हो जाएगा तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो टैक्सेबल का हमें मतलब ये नहीं समझना कि आपको टैक्स देना ही देना, ऐसा नहीं है। जब तक आपका इनकम ढाई लाख से क्रॉस नहीं होता आपको टैक्स नहीं देना है। अगर आप सिक्सटी से ज़्यादा होगे तो आपको तीन लाख से क्रॉस करोगे तभी आपको टैक्स देना होगा। यानी अनकम्यूटेड PENSION हमेशा टैक्सेबल होता है, चाहे वो कोई सा भी केस हो, चाहे वो गवर्नमेंट हो, नॉन गवर्नमेंट हो या किसी लोकल अथॉरिटी का केस हो। लेकिन जो Commuted PENSION होता है ये भी दो तरीके से होता है। अगर आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई हो, ठीक है, अभी आपने देखा कि अगर आपको मंथली बेस में मिलेगा तो क्या होगा, वो वो तो टैक्सेबल होगा। लेकिन अगर आप एक साथ Commuted PENSION निकालते हो, जैसे पाँच लाख दस लाख रुपए, तो अगर आप गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हो तो आपको एक रुपये भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट माफ हो जाएगा। अगर आपने पाँच लाख रुपए निकाले हैं Commuted PENSION का, तो गवर्नमेंट को आपको एक रुपये भी टैक्स नहीं देना है, यानी वो आपके इनकम में ऐड नहीं होगा। लेकिन अगर आप प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉई हो तब आपके पास दो कंडीशन होंगी। पहला तो ये गवर्नमेंट आपसे पूछेगी कि आपको ग्रेचुटी मिला है या फिर आपको ग्रेचुटी नहीं मिला है। आपको पता है दो केस होते हैं कि एक एम्प्लॉय ऐसे होते हैं जिनको ग्रेचुटी मिला है, जो ग्रेचुटी एक्ट में आते होंगे तो उनको मिला होगा, एक ऐसे होंगे जिनको ग्रेचुटी एक्ट में नहीं आते उनको नहीं मिला होगा। तो कह रहा है कि अगर ग्रेचुटी एक्ट आपको, यानी अगर आपको ग्रेचुटी रिसीव्ड हुआ है तो करना क्या है, one third of hundred percent commuted pension, मतलब जो आपने PENSION मिला है आपको, Commuted PENSION कितना मिला था, पाँच लाख रुपए, उसका आपको सबसे पहले क्या करना है, हंड्रेड परसेंट निकालना है कि हंड्रेड परसेंट कितना उसके वैल्यू है, और उसको क्या करना है फिर वन थर्ड निकालना है। ये हो गया केस, यानी एक फॉर्मूला हो गया। दूसरा फॉर्मूला क्या है कि अगर आपको ग्रेचुटी नहीं मिला है तो one and half of hundred percent commuted pension. अब थोड़ा दोस्तों आप लोगों को समझने में दिक्कत हो रहा होगा कि हंड्रेड परसेंट आखिर है क्या। तो हंड्रेड परसेंट क्या है कि जितना आपने PENSION commute करवाया, कितना करवाया था, सिक्सटी परसेंट, तो उसका हंड्रेड परसेंट कितना है पहले वो आपको निकालना है। तो दोस्तों आप हम इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखते हैं जिसके माध्यम से आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एग्जाम्पल हमारे पास है mister Rakesh working in in ABC limited. एक मिस्टर राकेश है जो एबीसी लिमिटेड में वर्किंग है।
अभी RITIRE कब हो रहे हैं? ये RITIRE हो रहे हैं एक अगस्त 2018 को, ठीक है। And receiving rupees six thousand per month as pension. इनको हर महीने जब ये RITIRE हुए हैं तो इनको हर महीने छः हज़ार रुपये पर मंथ इनको PENSION मिल रहा है। अब यहाँ बात आती है ऑन फर्स्ट फेब 2019, एक फरवरी 2019 की बात है, ही commute 60% of his pension. यानी इनके पास कुछ इमरजेंसी केस आया होगा, या तो इनकी बेटी की शादी हो या कोई बीमार पड़ गया हो, तो ये क्या हुआ कि फरवरी में गए एम्प्लॉयर के पास और उसने क्या किया, इन्होंने 60% अपना पैसा क्या कर दिया, COMMUTE करवा लिया, लमसम में इन्होंने रिसीव कर लिया। इनको रिसीव्ड कितना हुआ, इनको रिसीव्ड हुआ सिर्फ फाइव लाख रुपीज। यानी जो इन्होंने 60% पैसे COMMUTE करवाए हैं उनमें से इनको रिसीव्ड कितना हुआ है, पाँच लाख रुपए एज COMMUTED PENSION। तो आपको करना क्या है, commute, compute the taxable portion of the pension in the hand of employee. यानी आपको ये पता करना है कि जो पाँच लाख रुपए एम्प्लॉय को मिले हैं ना, उस पे उसको गवर्नमेंट को कितना टैक्स देना है। अगर दोस्तों अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते तो इनको एक रुपये भी टैक्स नहीं देना होता, चाहे वो लोकल अथॉरिटी होते तब भी इनको एक रुपये भी टैक्स नहीं देना होता है। लेकिन ये प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉय हैं तो इनको टैक्स देना होगा। तो चलिए इसको कैलकुलेशन करते हैं, इसको समझते हैं हम एक टेबल के माध्यम से, एक डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। देखिए एक डायग्राम हमने यहाँ पर बना लिया, ठीक है, जिसमें आपको पता है कि एक अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक ईयर चलता है। पूरे मैंने एक साल का डायग्राम यहाँ पर बना रखा है, ठीक है। अब चूँकि RITIRE कब हुए हैं, एक आठ को, ठीक है, तो एक आठ को क्या हो गए, RITIRE हो गए हैं। तो अब यहाँ से आप जोड़ सकते हो कि अप्रैल से लेकर अगस्त तक कितने महीने हो गए, चार महीने हो गए, ठीक है। तो चार महीने में तो जॉब किया होगा, तो जो सैलरी था इनको मिला होगा। अब बात आती है कि जो इनको छः हज़ार रुपये यहाँ पर देखिए मैंने डायग्राम बना रखा है कि RITIRE कब से हुए वो एक आठ को, यानी पूरे उस अगस्त में इनको कितना मिला, छः हज़ार रुपये इनको PENSION देखिए मिल रहा था। यहाँ लिख रखा ना मैंने कि छः हज़ार रुपये इनको पर मंथ मिल रहा है, तो छः हज़ार अगस्त में, ठीक है, अगस्त में जैसे फिर क्या होगा, जो अगस्त सितंबर में फिर मिला, अक्टूबर मिला, नवंबर मिला, दिसंबर मिला और जनवरी मिला। क्योंकि यहाँ पर देखिए लिख रखा है ना कि एक फरवरी को वहाँ पर वो गए हैं, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, एक फरवरी को अगर वो गए हैं अपना PENSION क्या करने, COMMUTE करवाने, तो इनको तो छः हज़ार, छः हज़ार करके इनको छः महीने तो मिला होगा ना PENSION, ठीक है। अगस्त में मिला, इस तरह छः महीने तक मिला। कब तक मिला इनको, जनवरी तक मिला, क्योंकि वो एक फरवरी तो चले गए COMMUTE करवाने। तो एक फरवरी को जो इन्होंने COMMUTE करवाया है वो कितना करवाया है, सिक्सटी परसेंट। अब दोस्तों छः हज़ार का सिक्सटी परसेंट कितना होता है, वो होता है छत्तीस सौ रुपये।
ठीक है, छत्तीस सौ रुपये क्या हो गया, वो COMMUTE हो गया। तो अगर आपने छत्तीस सौ रुपये COMMUTE करवा लिया है वो तो अब तो नहीं मिलेगा, यानी अब इनको अगले महीने से यानी फरवरी में और मार्च में कितना मिलेगा, सिर्फ इनको मिलेगा सिर्फ चौबीस सौ रुपये पर मंथ इनको PENSION मिलेगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर हो गया, पूरा फरवरी में COMMUTE करवाया है तो पूरा मार्च फरवरी का चौबीस सौ रुपये और मार्च का चौबीस सौ रुपये, इतना हो गया अमाउंट। तो ये हो गया क्या, COMMUTE अमाउंट। ठीक है, कि अगर आपने COMMUTE करवा लिया तो जब तक आप जीवित रहोगे आपको चौबीस सौ रुपये पर मंथ PENSION मिलता रहेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि आपने पैसे COMMUTE करवा लिया है। अगर हम इसको बात करते हैं PENSION कितना मिला है, तो छः हज़ार गुने छः, यानी इनको छः महीने तक कितना मिला था, छत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ इनको मिला था। ठीक है, छत्तीस सौ रुपये, छत्तीस हज़ार रुपये इनको पर मंथ मिला था। और दो महीने जब इनको क्या मिला, COMMUTE करवाने के बाद कितना मिलेगा, चौबीस सौ रुपये, तो कितना हो गया, अड़तालीस सौ रुपये। अगर हम ओवरऑल बात करते हैं कि इनको एक साल में कितना मिला PENSION, इतना इनको रेगुलर बेस पर मिलता रहेगा चालीस हज़ार आठ सौ रुपये। ठीक है, अब हम बात करते हैं आगे कि इसको हम कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो इसमें देखिए फिर से स्टार्ट करते हैं। तो हमें पता करना है कि जो 60% COMMUTE हुआ है यानी कितना, पाँच लाख रुपए, तो इनको इस पर कितना टैक्स देना है वो हमें क्या करना है, पता करना है। चूंकि ये क्या है, प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉई है। तो कैसे करना है कैलकुलेशन, देखिए ध्यान से देखिए। पहले क्या करना है कि 60% आपको गिवन है, कितना है वो, पाँच लाख रुपए, यानी जो इन्होंने COMMUTE करवाया है 60% वो आता है कितना मिला इनको, पाँच लाख रुपए। देखिए दोस्तों इसका एक अलग से फॉर्मूला होता है कैसे कंप्यूटेशन करते हैं, उसका मैं अलग वीडियो में बनाऊंगा, लेकिन यहाँ पर सवाल में आपको दिया रहेगा कि 60% क्या आपका कम्यूटेड है, कितना, पाँच लाख रुपए। तो दोस्तों आपको इसका 100% अगर निकालोगे तो वो कितना आएगा, आठ लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये। देखिए सिंपल सा तरीका है, जैसे आप जो परसेंटेज निकालते हो ना, अगर आप उसका 100% निकालना है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको रिवर्स कर देते हैं। मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि सौ रुपये का दस परसेंट कितना होता है, दस रुपये होता है। ठीक, अगर आप दस रुपये को ही पकड़ के आपको हंड्रेड परसेंट निकालना है तो कैसे निकालोगे, इसका रिवर्स कर देना है। रिवर्स मतलब क्या होगा कि जो आपके पास है सिक्सटी परसेंट कितना है, जो भी आपने दस परसेंट निकाला दस रुपये, ठीक है, दस रुपये को आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करो हज़ार हो जाएगा, उसको डिवाइड कर दो कितने से, जितना आपके पास हंड्रेड जो होता है, हंड्रेड जब उसमें हंड्रेड से आप डिवाइड कर दो तो, तो कितना आ जाएगा आपके पास, पूरा हंड्रेड परसेंट आपका सौ रुपये आ जाएगा। इन्हें एक एग्जाम्पल लिया है, यानी करना क्या है कि आपको पाँच लाख रुपए का हंड्रेड परसेंट निकालना है। ये चूंकि दे रखा सिक्सटी परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए हमने किया क्या है कि पाँच लाख को डिवाइड किया सिक्सटी से और मल्टीप्लाई किया कितने से, हंड्रेड से किया है।
ठीक है, तो कितना निकलेगा आपके पास? आठ लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये। तो पहले आपको बता रखे, पहले आपको हंड्रेड परसेंट निकालना है। जो उस बाद सवाल क्या उठता है कि आपको ग्रेचुटी मिला है, तो ग्रेचुटी अगर आपको मिला है तो जितना हंड्रेड परसेंट है उसका वन थर्ड आपको निकालना है। हंड्रेड परसेंट कितना निकल गया? आठ लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना, कभी भी आप जो अमाउंट मिला है उसका नहीं निकालना है, उसके हंड्रेड परसेंट का निकालना है वन थर्ड। तो वन थर्ड जो आपने निकाला वो कितना आ गया? दो लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये। ठीक है, यानी ये आपका क्या आ गया, एग्जाम्प्ट आ गया। इतना आपका जो Commuted Pension मिला उसमें से ये माफ हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आप पाँच लाख रुपए आपको मिला है, उसमें से ये जो दो लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ सतहत्तर आया है वो क्या आ जाएगा, माफ हो जाएगा, एग्जाम्प्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे? तो आपको जो देना पड़ेगा वो है टैक्सेबल Pension की अगर हम बात करते हैं तो वो पाँच लाख नहीं, कितना है, दो लाख बाईस हज़ार दो सौ तेईस रुपये। ठीक है, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि जो भी यहाँ पर होगा Pension, जो Commuted Pension, उसका हंड्रेड परसेंट निकालोगे। जो हंड्रेड परसेंट आएगा तो क्या ध्यान रखना है कि आपको ग्रेचुटी मिला है। अगर आपको ग्रेचुटी मिला है तो इसका वन थर्ड निकालोगे। जो अमाउंट आएगा इसको बोलते हैं एग्जम्प्ट अमाउंट। एग्जम्प्ट मतलब माफ। अब क्या होगा कि जो पाँच लाख रुपए आपको मिला है उसमें से दो लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ सत्तर क्या होगा, माइनस हो जाएगा। तो अब आपका टैक्स कितना देना पड़ेगा, दो लाख तेईस हज़ार दो सौ तेईस रुपये। ये हो गया टैक्सेबल Pension. ठीक, अगर हम ओवरऑल हम बात करें कि जैसे अभी हमने पीछे देखा था कि चालीस हज़ार आठ सौ उसको Pension मिला है और Commuted Pension कितना मिला है, टैक्सेबल हुआ था दो लाख बाईस हज़ार दो सौ तेईस रुपये। तो टोटल उसका जो इनकम हो गया कितना हो गया उस साल का, दो लाख तिरसठ हज़ार तेईस रुपये। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब इसका सेकेंड पार्ट देखते हैं कि अगर ग्रेचुटी नहीं मिला होता तो क्या होता। चलिए देखते हैं। तो सिक्सटी परसेंट गिवन है पाँच लाख रुपए का, इसका हंड्रेड परसेंट आप निकालोगे तो आठ लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस ही आएगा। आप कैलकुलेशन करके देख लेना तो आ जाएगा। फिर क्या होता है कि ग्रेचुटी आपको नहीं मिला है तो सिंपल सा आपको बताया था, कुछ नहीं करना है, बस वन हाफ कर देना है। कितने का, हंड्रेड परसेंट का। हंड्रेड परसेंट का वन हाफ हमने कर दिया, कितना आ गया, ये आ गया आपके पास चार लाख सोलह हजार छः सौ सड़सठ रुपये। यानी ये एग्जम्प्ट हो जाएगा, माफ हो जाएगा। अगर आप इसको करते हो पाँच लाख में से एग्जम्पशन माइनस करते हो चार लाख सोलह हजार छः सौ सड़सठ, तो कितना आ जाएगा, तिरासी हजार तीन सौ तैंतीस। तो अब कितना होगा टैक्सेबल इसमें, इसमें होगा टैक्सेबल तिरासी हजार तीन सौ तैंतीस। तो यहाँ पे देखिए क्या हो गया कि ग्रेचुटी उसको नहीं मिला है तो इसके बाद पैसे तो कम ही मिले होंगे ना। जब ग्रेचुटी मिलता है आपको पता है बहुत बड़ा अमाउंट मिल जाता है, तो उस केस में गवर्नमेंट और उससे टैक्स लेती है, लेकिन ग्रेचुटी रिसीव नहीं हुआ तो आप यहाँ खुद अंतर देख सकते हो पीछे वाले इसमें अंतर। यहाँ पर कितना आया था, दो लाख तेईस हजार टैक्सेबल आया था, और इस केस में कितना आया, सिर्फ इस केस में आया सिर्फ तिरासी हजार तीन सौ तैंतीस। और अगर हम उस साल इनकम की बात करते हैं तो चालीस हज़ार आठ सौ प्लस तिरासी हज़ार तीन सौ तैंतीस यानी एक लाख चौबीस हज़ार एक सौ तैंतीस। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर थोड़ा बहुत समझ में नहीं आया है तो आप इसको रिवाइंड करके दोबारा देखिए तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि मैंने आप लोग के लिए प्रैक्टिस के लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने फाइव सवाल आपको दिए हैं, उसको आप लोग सॉल्व कीजिए और कमेंट बॉक्स में उसका आंसर आप टाइप कर सकते हैं। फिर मैं आपको रिप्लाई करूंगा कि आपका आंसर सही है या गलत है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो काफ़ी अच्छा पसंद आया होगा। अगर आपको ये पसंद आए तो दोस्तों के साथ Like और Share ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।